हेलो बच्चो जैहिन टो एवरिवन मेरा नाम है सिवम सारस्वत और आप मुझे जानते हैं डिफेंस एक्जाम मास्टर के नाम से आज इस पर्टिकुलर क्लास में मैं आप लोगों से बात करूँगा जनवरी दोहजार चौबिस के करेंट अफेर्स के बारे में और जैसा की मै मैं यहां पर देख पा रहा हूं एक बार लेट मी चैक यह लाइव क्लास है यूटूब पर चल रही है लाइव आप लोगों के सामने और हम आज इसमें जानेंगे वह सारी चीजे जो की जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है एक बार मैं फोन से चेक कर लेता हूं स्ट्रीम is working or not बागी सारे बच्चे यहां पर धीर धीरे करके जुड जाएंगे थोड़ा सा यूटूब ने अपडेट कर दी हैं चीजें किस तरीके से लाइव क्लास को देखा जाए आप अपने चैनल में जाते हैं और आपकी लाइव क्लास चालो हो जाती है बच्चे यहां पर थोड़ा सा यूटूब ने अपडेट कर दी हैं चीजें किस तरीके से लाइव क्लास को देखा जाए आप अपने चैनल में जाते हैं देना आपकी लाइव क्लास चालो हो जाती है बच्चे यहां पर जुड सके हैं एक सारे बच्चे आपकी से देना बस मुझे ओके जो भी बच्चे मुझे यहां पर देख रहे हैं वो मुझे चैट में एक बर बता देंगे कि sir everything is okay जो बच्चे मुझे यहां पर देख रहे हैं वो लाइव क्लास में जो भी बच्चे मेरे से जुड़े हुए हैं वो सारे बच्चे मुझे बता सकते हैं कि is everything okay क्या सारी चीजे सही सचल रही है कोई issue, कोई error, कोई समस्या, कोई तकलीफ, कोई दुख है तो मुझे यहाँ पर बता दिजा, खीक है इस class को बहुत सारे बचे लाइब देखेंगे, बहुत सारे बचे को बाद में भी देखेंगे, क्यों जूब बच्चे मेरी इस class को बाद में और पुस मेसेज डाल दो अपने दोस्तों के साथ इसको सेर कर दो मैं चाहूंगा जाओंगा जाद से ज्यादा बच्चों के साथ आप इसको सेर करें सेसन को जनवरी 2024 के करेंट अफेर बढ़ाने वाला हूं कुछ और भी अपडेट से इसके वारे में मैं यहां पे आप से उस साल के हम शुरुवात जो कर रहे हैं उस पहले महीने के करेंट अफेर जनवरी एक एतहासिक महीना रहा हमारे लिए और हमने काफी सारे अचीवमेंट्स हासल किये एज अ कंट्री एस सेटेजन स ओफ इंडिया बहुत जारी चीज़े हुई है बहुत सारी चीज़े हो जैसे सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि हमारे हमने जो है राममंदिर का हमारे यहां पर वह हुआ राममंदिर को खुल I hope all of you can see this यहां पर बच्चो मैं अगर बताना चाहूं तो तुम लोग यह देखोगे कि यह जो क्लास है जिसमें हमें आज आपको पढ़ा रहा हूं that is current affairs January 2024 monthly capsule है अपना अच्छा इस वीडियो के description में जब यह पूरी class हो जाएगी उसके कुछ देर के बाद इस वीडियो के description में आपको इसकी PDF मिल जाएंगी जो बच्चे मेरे से classes में जोड़े हुए उनको तो पहले मिल जाती है सबसे पर जो बच्चे मुझे YouTube पे देखेंगे class, Telegram, WhatsApp, Groups में मैं चाहूंगा बच्चे सेयर करें सब बच्चों के साथ तो आपको इसी वीडियो के description में PDF मिलें कि जहा एक्जाम है, कितना तारिको है? 16, 17, 18 तारिको ये 2024 में एक्जाम है, उसी तरीके से 21 अप्रेल को NDA और CDS है, है ना? तो हमने सोचा कि क्यों न यार बच्चों को तयारी को एक्दम चेक करने के लिए उनको एक ऐसा platform मोहया कराया जाए, जहां पर बच्चे अपनी तयारी को चेक कर सके, अपने knowledge को चेक कर सके और speed and time पे काम कर सके, speed और accuracy पे काम कर सके, तो हमने अपना एक portal लाँच किया है, test series का, हमने पूरा एक website, app, सब कुछ लाँच कर दिया है, app का नाम है study dose, आप उस app को टाउनलोड कर सकते हो, उस app का नाम क्या है study dose, अब बच्चे बोलेंग coaching चलाते थे, यह बात है, 2010 से 2014 पंदर के आसपास कि, तो हमने वो नाम, domain name तभी से लिया हुआ था, तो उसको हम वो नहीं करना चाहते थे, तो study dose के अंदर ही DXM आ गया है, defense exam master is now under study dose, है एक ही चीज, कोई problem नहीं है, बट इसमें multiple categories है, जैसे आपकी defense हो गई, ठीक है, आपकी UPSC हो गई, आपकी teaching हो गई, and SSC railway banking, भाई, सब कुछ आ गया इसमें, हमने हर exam की test series available करा दिया, हमें एक साल से content पर काम कर रहे थे, तो हमने यह ला दिया, अब तुम लोगों के लिए क्या है, defense and police की test series आईए, तो बच्चों को मैंने जैसे बताया कि पहले मैंने 499 price कर दिय प्राइस हमने घटा दिया था, बच्चे बोले से बड़ी महगी है, यहाँ पर तुम study dose plus defense exam master दोनों को देख पा रहे होगे, ठीक है, तो मैंने क्या किया है, कुछ नहीं किया है, मैंने tech team को बोला कि मैंने का यार कुछ करो, पैसे वैसे कम कर देते हैं, इसके थोड़े से ब कुछ भी आप दो, कोई tension वाली बात नहीं है, इसमें 100 plus आपको full length mock test मिलेंगे, इसमें 100 plus full mock हो गए, आपकी topic wise test हो गए, ठीक है, 10 year plus pyqs हो गए आपके, pyqs को पुराने साल के जो pyqs के paper है, उसको भी आप लोग यहाँ पे solve कर सकते हो, ठीक है बच्चो, तो pyq को भी आप solve क ठीक है, एप आप download कर लेना, अब यहाँ से मैं आगे चलूँगा class की तरफ, यह बताना जरूरी था, क्योंकि speed और accuracy तभी आएगी जब आप practice करोगे, practice कहां से करोगे, अब यहाँ से कर सकते हो, you have an option available, ठीक है, अब चलता हूँ मैं आगे की तरह, यह चीज मैंना तुमको ठीक है, कि किस तरीके से करना है, क्या है, SDMAX लगा लेना, 399 में आपको पूरी एक साल के लिए problem खतम, NDA, CDA, Subcats, CAPFB हो जाएगा कबर, मैंने लगवग 50 question compile की हैं, जैसे कि मैं हर बार करता हूँ, और मैंने बोला था कि मैं, अगर मैं 50 question compile करता हूँ, अगर मैं 50 question बोल रहा हूँ, तो वो 50 plus 10, 15 extra ही हो जाते है, ठीक है, तो यहाँ पे तुम्हें question दिख रहा होगा, मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा करूँगा, बढ़ा कर लेता हूँ, यहाँ पे, तुम लोगों को, ताकि यह दिखे आराम से, अब एक question आया है, in the acronym, सारसमेला, which are organized frequently, what does the R stands for, पहला question क्या है, in the acronym, सारसमेला, which are organized frequently, what does the R stand for, R का मतलब होता है, रूरल, अवे सारसमेला, तुम बोलोगे कि भईया, यह क्या कहानी है, यह तो बताओ, इसका मतलब क्या होता है, रूरल, यहाँ मैंने explanation भी डाल रखे, वाइदर वे, सारस का मतलब होता है, sale of articles of rural artisans society, क्या होता है, sale of articles of rural artisans, artisans होते है, जो हाथ से सामान बनाने वाले कलाकार होते है, उनको artisans बोलते है, ठीक है, दियार, अलग अलग जगा पे art कराया जाते हैं, ताकि उनकी कला को दुनिया के सामने लाया जा सके बच्चो, है ना, रिसेंटल एक दीदी लखपती तिरपुरा अगरगती एक scheme आई थी, जो की unique scheme थी, है ना, जो theme थी किसकी, सारस मिला 2000 थी, जिसको launch किया तक तिरपुरा के CM, Dr. Manik Saha ने, यहाँ पे क्या करीके के लोगों के, artisans के, ताकि उनको रोजी रोटी का और उनके business को भी glow मिल सके, अगला आता है, लाल बादु सास्त्री Institute of Technology for Women, LBS ITW ने, है ना, एक news में था वो, उन्होंने एक launch किया है, क्या nano satellite, जिसका नाम है VSET, वो किस city में लांच किया है, VSET इन्होंने, VSET इन्हों VSET जो इन्होंने लांच किया है, वो तुम्हारा किस city में लांच किया है, इन्होंने, यह लांच किया है, तिरुवननतपूरम में, answers याद रखते चलना है, PDF में तुमको दे दूँगा नीचे, ठीक है, I will give you this PDF, basically आपको मिल जाएगी class के बाद, ठीक है, आगे चलते है, इसके साथ इन्होंने इसको भेज दिया, जो एक्सपो साट गया था न, इस रोगा एक एक्सपो साट मिशन गया था जनवरी में, उसमें इन्होंने भेजा यह लोड, देड़ किलो का सेटलाइट है जो पूरी दरीके से महलाओं के द्वारा बनाएगा, इस इसको पहला ऐस इसकी फुल्फरम क्या है, वोमेन इंजिनियर सैटलाइट, इसकी फुल्फरम हो गई, वोमेन इंजिनियर सैटलाइट, यह आपका हो गया, V-SET, ठीके, कौन से कॉलेज की उन्होंने बनाया है, लाल बादू सास्त्री, इंस्ट्ट टेकनलोजी फोर मॉमेन, LPS, ITW, तो यह य इस सेट का परपस क्या होगा, यह UV radiation और इसके impact को study करेगा, किसको impact study करेगा, UV radiation और इसके impact को यह study करने वाला है, what it will study, it will study UV radiation and its impact, okay, the satellite project was, क्या था, satellite project के साथ क्या कानी हो रही थी, जो यह जो satellite project है न, इसको LED किया था, लीजे अबराम, एक assistant professor है, और क्या है, principal investigator, है न, इसक technical assistant, उन्होंने इस रो के माद, इस रो की तरफ से इनको वो दिया, यहां पर तुम लोग को कोई डाउट आएगा, तो तुमको मेरा नंबर यहां दिखी रहा है, इस नंबर में मुझे रीच आउट कर ले, जब भी तुम यह class देखोगे, कोई दिक्कत समस्या रही है, competitive exams में मैं यह थोड़ा सा यह format चेंज करके मैं यहां पर यूज करता हूँ, okay, अगला question आता है, which country in India never would have decided to impose a one year banon Chinese research vessel in its exclusive economic zone, भाई साब, चाइना की जो नाव वाव आती है ना, research vessels जो आती है चाइना के देखो तुमको पता है, चाइना, चाइना, यह से country जो खुरापाती तो है, अब क्या पता उनकी जो research vessel है, उसके नाम पे वो spy research vessel हो, क्या पता, वो secret information leak कर रही हो, उस country की, तो इस वचे से किस देश ने बजन कर दिया भाईया, स्री लंका ने बोला, भाईया, तुम से, हम से ना होबाएगा, तुमको बैन कर रहे हैं, तो स्री लंका ने बैन कर दिया उनको, है ना, उनका क्या था, जो exclusive economic zone था, उन्होंने उसके बंद कर दिया, उसके vessel को, क्योंकि इंडिया ने और US ने concern उठाया था, कि इसको आप दे चीजरों को भी लेके दिक्कत थी, इस बज़े से उसको बैन करवाया गया है, है ना, सो, जो diplomatic ties होते हैं, दो देशों के बीच, वो ऐसे काम करते हैं, कि आपको अगर सामने वाला देश कुछ बोल रहा है, है ना, तो आपको सुनना पड़ेगा, diplomatic ties जैसे काम नहीं करते हैं, वन वे हो गया, you just cannot be in a one side, यसे हमारे US से ties है, हम रसिया से वेपन्स खरीतते हैं, लगो 50% हमारे defense weapons होते हैं, वो रसिया से आते हैं, by the way, defense budget भी आज अनाउंस हो आ है, मेरी उस पर भी बहुत जल्दी वीडियो आ रहे है, क्या क्या होगा, आप लोग जरूर देखेगा, ठी क्योंकि diplomatic जो चीजे होती है, वो हर जएकर तो लड़ाई नहीं होती है, बहुत सारी चीजे डायलोग के माधिय मेंसे solve करी जाती है, तो it is a give and take policy, आपको कोई सामने वाला बोल रहा है, आपने उसकी बात मानी, आज तो कल वो आपकी बात माने का, तो इस वजए से चीजे कर के रखनी बढ़ती है, maintain करना पड़ता है, अपना stand, अच्छा, Adora Magic City is the first homegrown cruise ship of which country, Adora Magic City, पहला homegrown cruise ship है, किस country का ये, चाइना का है, है बटा, किस का है ये, चाइना का, आगे चलता हो ले question की तरफ, question number 5 बच्चा बाटी, अब how students can enroll in APAR, automated permanent academic account registry system that was recently making news, जो कि recently क्या कर रहा था, अब एक, अपार करके आया है, है ना, अपार करके क्या है, automated, अपार का फुल फॉर्म, APAR, अपार का फुल फॉर्म क्या है बच्चो, automated permanent academic account registry, ये क्या करता है, ये आपको digilocker के माध्यम से, through digilocker portal, तुमने देखा होगा, digilocker का app, जो आप डाउनलोड करते हो ना, digilocker मे अपने अपना अधार कार्ड, अपना गाड़ी का RC, अपने driving license, ये सब आपने डाल दिया, तो एक WhatsApp पे भी, अगर आप एक number पे message करते हो, particularly तो वो आपको पूरे आपके document वहाँ पे सो कर देगा, तो आपको अभी physically वो जो card वाला होता है, license और वो सब लेके जाने के जरू हो उनको नाम, एस, डेटो पर, जेंडर और अपना photo देना है, तो उससे काम हो जाएगा, आपके का बस, बास समझ में है, अगला आदा है, which three items from the अर्णाचल पदेश, recently received the GI tag, geographical identification tag उसको बोला आता है, क्या बोलता है, geographical identification, GI tag बहुत जादा जरूरी है, है न, कोई particular चीज है, वो उसी परिंदि, जैसे मैं मतुरा से हो, तो मतुरा का पेडा, पेडा को GI tag दे दिया, ठीक है, आगरा का ताज मेल, उसको GI tag दे दिया, I'm just giving you an example, है न, तो यहाँ पे किसको दिया गया है, और नाचल के किस चीज को दिया गया है, three items, जो है, कैसे है, आदी केकिर, तेबतन कार पेट, आदी केकिर, तेबतन कार्पेट, वांचु वोडन क्राफ्ट, ठीक है, इन चीजों को क्या दिया गया है, बेटा, GI tag दे दिया गया, और नाचल के, question आ सकता है, एक्जाम में, आप लोगों को यह याद रखना पड़ेगा, ठीक है, इस चीज को तुम लोग याद र जिंजर है, है ना, वांचो जो है, एक स्कल्प्चर फिगर है, जो बोडन आइटम से बनाया जाता है, तो वहां की कोई यूनिकनेस होती है, वहां की कोई यूनिका इडेंट्री होती है, कोई प्रोडक्ट या, कोई ऐसी चीज होती है, उसको GI tagging दे जाती है, अब आता हू कि सबसे बटी diamond mining form है, Alrosa, उसको blacklist में डाल दिया, European Union ने, अब तुमको पता है, Russia-Ukraine war चल रहा है, European Union यूकरेन के साथ खड़ा हुआ है, एक तरह से वो उसको हत्यार वैगरा मोया करा रहा है, और Roos अकेला एक साइट से लगा हुआ है, तो ये उस वचे से भी थोड़ा सा है, और इसलिए European Union ने लगवा किस पे बैन लगा दिया, ठीक है ना, और उनके CEO को भी blacklist कर दिया है, कि बेटा, आप न कर पाओ के तुम, है ना, क्योंकि जो उन्होंने हमला किया है, न, रसिया ने, मॉस्को, मॉस्को ने, यानी रसिया ने, जो उक्रेन पे हमला कर दिया, उसके चक्कर में ये कारिक्रम हो गया, which state government had prohibited government offices from purchasing petrol and diesel vehicle from January 1-24, बहुत बढ़िया काम कर दिया, भाई, सच में, मज़ा आ गया, हिमाचल पदेश सरकार ने क्या बोला है, आंसर है, हिमाचल पदेश, अब बेटा, हिमाचल पदेश के बारे में मैं बात करूं, तो हिमाचल आपको बताना चाहूं कि, why governments, जितने भी सरकारी agencies है, या government, जैसे EESL होता है, Energy Efficiency Services Limited, है न, EESL की आपने गाडिया देखिए, वो लोग mainly EVs यूज़ कर रहे है, क्या यूज़ कर रहे है आजकल, EV, EV क्या होता है, electric vehicle, जैसे मैं खुद एक electric scooter drive करता हूँ, लगबग 4 साल हो ग आता है, ठीक है, और environmental को भी, environment को भी कोई कदूसर नहीं पहुचाता, जैसे कि fossil fuels है, जैसे petrol, diesel है, इससे निकलता है, क्या, धुआ निकलता है, अब इस smoke में क्या होता है, जैरीली कैसे होती है, जैरीली कैसे होती है, वो खतरना के environment के लिए, तो इस वज़े से बैन लगा दि जो होंगी, वो EVs यूज़ करेंगी, ताकि वो EV की adoption आजाए, अब गवर्मेंट का रूल है कि 2030 तक हमें पूरी तरीके से electrification कर देना है, तो इस तरीके से भी सरकार काम कर रही है, तो मैं recommend यहाँ पे इस क्लास के माधियम से में आप लोगों को भी बोलूगा, अगर तुमार experience से बता रहा हूँ, तो move towards EV, अब आते हैं आगे हम, recently SJ Sankar, जो हमारे कोन है, external affairs minister है, co-chair था 7th meeting को इंडो नेपाल joint commission, किस, in which year, इंडिया नेपाल joint commission was set up, कौन से साल में इंडो नेपाल joint commission set up हुआ था, ये बेटा set up हुआ था, 1987 में, it was being set up in 1987, ठीके, कौन से साल में बेटा हुआ था, 1987 में, it was set up, ठीके, ये कब set up हुआ था, आपका, 1987 में set up हुआ था, अब, ये meeting में इनोंने पाट के, आपको पता है, SJ Sankar, हमारे external affairs, जो minister है, जब वो बोलते हैं, तो everyone listens, and I really adore him, जब उनके बात करने का उनका जो तरीका है, जो उनका stand लेने का तरीका है, भारत का stand जब वो लेते हैं, वो facts and figures के माध्यम से आपको समझा देंगे, है ना, पहले क्या होता था, कि हमारा कहीं न कहीं leadership में थोड़ा सा problem होता था, हम उतने firm तरीके से अपनी बातें नहीं रख पाते थे, but the current government में, अगर मैं कुछ, कुछ लोगों की बात करूँ, जैसे हमारे NSS अबेंजी डोवाल, he is an IPS officer, he is an IPS officer, he is an IPS officer, उनको galantry award मिला हुआ है, one recover रह चुके हैं पाकिस्तान में, Mr. S. Jasri, S. Jasankar, he is an IPS officer, है ना, तो पढ़े लिखे लोग है, facts and figures है, data होता है, backed up by total thorough research, तो वो जब बोलते हैं तो दुनिया सुनती है, और ऐसे, actually मैं हमें ऐसे ministers चाहिए जो stand लेते हैं firmly, क्योंकि यहां पे ना देश को represent कर रहे हो ना, आप तो आप बिना data के नहीं चल सकते हैं, आपको बोलना पड़ेगा, तो आप firmly बोलोगे, that is the thing, तो 1987 में बना था, क्या बना था, इंडो-Nepal बेटा, इंडो-Nepal Joint Commission में बना था, 1987 में तब से चीजे होती आ अब यहां पे हम partnerships के बारे में बात करते हैं, है ना, यहां पे नेपाल के जो पैशनेर रामचंद्र पॉडल, उनके साथ, PM, उनके यहां है पुस्व कमल दहल, है ना, प्रचंड, तो आपे बात्चीत हुई, आपस में, लोगों, दोनों के बीच में, अब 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 इसका अब इसका आंसर है, Microsoft, Microsoft की Windows, हम लोग सब यूज करते हैं, आपको पता है, Microsoft की, जैसे मैं, यह PC, जिस स्क्रीन पे आप लोग मुझे देख पारे हैं, जिस स्क्रीन पे तुम लोग मुझे देख रहे हो, यह भी एक Core i5 प्रोसेसर वाला computer ही है, इसमें एक computer होता है, that has a Core i5 प्रोसेसर inside it, और उसमें Windows कौन सी है, Windows 11 I am using, तो Windows के बारे में तो सब बच्चे जानते हैं, तो यह Microsoft ने वो किया है, co-pilot की, है न, नए PCs में क्या होगा, जो Windows operating system वाले है, उनमें co-pilot किया जाएगी, यह Microsoft का AI chatbot है, जो क्या करेगा, इंटेग्रेट कर देगा, chat GPT maker, आपको पता होगा, chat GPT के बारे में सब सुनते है, chat GPT जो है, chat GPT के बारे में, आप AI के बारे में बात कर रहा हूँ, chat GPT का जो parent company है, that is open AI, कौन है, open AI, उसके CEO कोन है, Sam Altman, Sam Altman को पीछे पहले हटा दिया गया था, बाद में वापस लाया गया, क्योंकि फिर दिक्कत हो गई थी, board ने उनको अटा दिया था, फिर वापस लाया गया, Sam Altman को, तो यह चीज़ आपको पता है, in addition to the co-pilot key to the PC, जो जो चेक की बोर्ड यूज में daily life में रोज करता हूं, in content creation, in आपका YouTube के algorithm को check करने में, आप बहुत सारी जगपे में AI का यूज करता हूं, आप लोग भी करा करो smartness के साथ यूज करो के तो बहुत काम की चीज़ है, तो Generative AI इतनी अच्छी technology है कि अगर आप इसको अच्छे तरीके से यूज करो क तो बहुत काम किये, और नुकसान भी होता है, तो यह जो initiative है, Microsoft का, यह PC keyword के अंदर एक बहुत revolution लिक्या है, इस तरीके से इसको याद रहा है, what is the full form of FMR as mentioned in the news regarding India's border with Myanmar, FMR का होता है free movement regime, क्या होता है पेटा, free movement regime, इंडिया को जो म्यामार के साथ border है, इंडिया म्यामार बॉर जो है, उसको बोलते है, free movement regime, यह लगबग, अभी, अभी क्या होता था, tribal communities जो होती न, दोनों तरफ जो रहती थी, 16 km आस-पास तक बिना visa के travel कर सकती थी, अब इसके कारण से क्या हो रहा था, illegal immigration हो जाता था, वहां से जंता यहां आ रहे है, यहां की जंता वहां तो नहीं जाती पर वहां की जंता यहां आ सकते न, भारत के अंदर, इस वजए से free movement regime लाया आ गया है, है न, and mandate visas, फोर म्यामानीजनेस, म्यामार का कोई बंदा आएगा, तो आपको visa चाहिए होगा, जर आप ऐसे नहीं गुश्किया सकते, अब आते हैं, अगले question के तरफ, what is the purpose of भार भारत पाक to be set up, what is the purpose of भारत पाक to be set up in United Arab Emirates as announced by the government recently, क्या होता है, भारत पाक जो है trade, Indian goods के trade को बढ़ाने के लिए use करा जा रहा है, to increase the trade of Indian goods, भारत का जो समान है, जो United Arab Emirates इसको बोलते है, दुबई वगेरा जहां पे है, है न, यहां पे क्या होगा, showroom बनाए जाएंगे, warehouse बनाए जाएंगे, ताकि Indian जो products है, उनको अलग countries में वहाँ पे बेचा जा सके, ओके, तो यह Indian goods का international market में, अगर आपको पहुचाना है, तो simple सी बात है, आपको warehouse बनाना पड़ेगा उस देश में, आपको वहाँ पे दुकाने खोननी पड़ेंगे, तभी तो बेच पाओगे पेट, विच कंट्री, यह Czech Republic के बेटा PM थे, यह आये थे Vibrant Gujarat Summit के अंदर, ठीक है ना, वो guest of honor थे, 10th Vibrant Gujarat, Global Investor Summit के, ठीक है ना, गांदी नगर में वाँ पे उन्होंने पाटिसिपेट किया था, Global Leaders आये थे, बहुत सारे Investors आये थे, ताकि Economic Development को लेके, भारत में और FDI आये, अलग-अलग sectors में पैसा आये, इन्वेस्टर जब आता है ना, अपने साथ किसी देश का तो भारत में FDI आती है, FDI के बारे में कपी किसी और क्लास में चर्चा करूंगा कि How FDI help the country, तो Czech Republic के यह है, तो यह question बन सकता है, कि exams में, one day exams के में बात करूं, current affairs में सही, mainly question ऐस the development of humanoid robot Aloha, Aloha जो है, जो गूगल का DeepMind and Stanford University की खोज है, किसकी है, Google का DeepMind and Stanford University, इन दो इन दोनोंने मिलके इसको बनाया है, यह humanoid robot है, बल्कुल human जैसा robot है, है ना, तो इस तरीके से इसको बनाया गया, अगला question आता है, who has been appointed India's ambassador to the world trade organization, जिनेवा, है ना, WTO, इंडिया का ambassador किस सुट्जियर लेंड, याद रखना, world organizations और उनके headquarters mainly पूछ लिए जाते, exam में आपको पता होना चाहिए, तो किसको बनाया गया है, यहां पर सेंधिल पांडियन सी, इनको बनाया गया है, सेंधिल पांडियन सी को, अपोइंट किया गया है, अपोइंट्मेंट कमिटी ओफ के जो यह सारी चीज़े करती है, अब यह सेंधिल पांडियन सी आप जो है न, he is an IS officer, है न, है न, IS officer है, UP के 2002 batch के, IS officer of, UP कार्डर, 2002 batch, 2002 batch के यह IS officer है, तो आपको यह याद रखना है, यह चीज़, ठीक है, उनको तीन साल के लिए न्युक्त किया गया है, है न, पहले बरजेंदर नवनीत थे, अब इनको बना दिया गया, सेंधिल पांडियन को, अब inflation के बारे में बात करी जाएगी, high interest rate के बारे में वहाँ पर जाएंगे, तो बात करेंगे, है न, geopolitical tensions जो चलती है, उसके बारे में भी यह, मतलब, जब ऐसे world organizations में हमारे representative जाते हैं, UN म पर पड़ा लिखा अद्मी जाता है, ऐसा ही नहीं किसी को बना देंगे, पड़ा लिखा अद्मी जाता है, तो the IS officers, that is why they are being sent there, आगे चलते हैं, अगले question की तरफ, question number 15 हो गया, question number 16 की तरफ, मैं आँ मूव करना चाहूंगा, I hope आप लोगों को मजा आ रहा है, अगला question है कि, स्मृती मंदिर एंड दीख्षा भूमी, which were recently in news, related to what, स्मृती मंदिर एंड दीख्षा भूमी, क्या है ये, है न, are located in this city, ये नागपूर में situated है, अब ये दोनों चीज़े हैं क्या है, है न, स्मृती मंदिर जो है, housing न मेमोर्य राष्ट ये, स्वें से बक संग, founder, केसव ब को वो किया था, along with a lot of his followers, इन दो साइट का historical importance यतना ज्यादा है, कि उनको अभी वो किया गया है, ठीक है, तो हम लोग जब स्कूल में थे, हमें याद है कि हम लोग RSS के स्कूल से पढ़े थे, तो हमें ये सारी शीजों के भारे में तो बच्पन में बता दिया जाता था, त को father of Indian constitution भी बोला जाता है, Dr. Ambedkaru किया बोला जाता है, father of Indian constitution, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है बच्चो, I hope यहां तक तुम्हें समझ में आया, आगे चलता हूं, which elite unit of Indian Navy was involved in the successful rescue of 21 crew members, including 15 Indian from Librarian flag vessel MV Lila Norfleck, ये न्यूज इतनी ज्यादा हाइलेट थी, जो इंटरनेट में हर जगा चल रही थी, and एक सिप था MV Lila Norfleck, ये भाई-जाब इसको कर लिया था, pirates ने क्या कर लिया था, इसको उन लोगों ने वो capture कर लिया था, तो यहां पे participate करने के कौन आया यहां पे इनको बचाने के लिए पता है, कौन आया मैं तुम लोगों को अगर बताना चाहूं तो, यहां पे इनको बचाने के लिए इंडिन नेवी के मार्कोस गये थे, Marine Commandos इनको बोला या था, ठीक है, I hope तुम लोग लिखते भी जा रहे हो, कोई बात नी, इसक प्लस पंदरा भी इस हो जाएंगे, इस मैं एक्स्टा भी बता दूँगा, मैं बहुत सारे, ठीक है, तो इन्डिन नेवी की Special Forces कौन सी है, यूनिट, मार्कोस मरीन कमांडो जिसको बोला या जाता है, मार्कोस किसकी है, नेवी की है, मार्कोस इस फॉर नेवी, ठीक है, यहा यह Special Forces जाती ही नमारी, अच्छा, Counter-Terrorism Force कौन सी है, वाट इस the Counter-Terrorism Force, अब, NSG के बारे में भी बोला जाता है कि NSG भी है सर, भाई साब, NSG जो है, NSG is Counter-Terrorism Force, विकाज वन ओप माई बर्दर है, कजिन बर्दर है, सर्फड इस जो है, तो, NSG is Counter-Terrorism Force है, और NSG में में मेजर सिद्राम सोलांकर, एंड देन, लेफन करनल, नरेंदर सर का मैंने, अल्री पॉड़कास्ट मेरे चैनल पे है, आप लोग जाओ, टॉक्विद लीजेंट्स करके, प्लेलिस्टस में देखो, आपको बहुत सारी मज़ेदार कन्वर्सेशन मिलेगी, देखना जरूर, ठीक है, मैंने पॉड़कास्स लिया, आई सर के साथ, आप टेकन टू पॉड़कास्स लिया, आपको यह कुछ आगे चलते हैं, अब इसमें क्या हुआ था, मैं तुम्हें बता देता हूं, की 21 लोगों का क्रूमेंबर था, इसमें 15 भारतिय नागरिक थे भाई, शिप का नाम था, अब इसमें गए हमारे मार्कोस कमंडो, नॉर् मार्कोस होते हैं, बहुत जादा खथरनाख, मैरी टाइम सिक्योर्टी थ्रेट्स होते हैं, है ना, वाट से मरीन पैट्रल एरक्राफ, हेलिकॉप्टर, पेड़ेटर, MQ-9B, ड्रोन्स, है ना, इन सब का यूज किया यहां पे, है ना, सैनिटाइजेशन ऑपरेशन केरिड यहां पे, मार्कोस ने समयाइजेशन ऑपरेशन यहां पर कंड़क किया, और भंडशन को पकड़ के निप्टा दिया, तो मार्कोस का काम ही है, उनको घड़ाल जाता है, उनको ऐसी नी जाता है, घड़ाल, ठीक है, तो, बेरी सुन, समवन फ्रम मार्कोस बिल आइम में प्र सब्सक्राइब नहीं तो कर ले ना गंटे की बटन दबाले ना बैल आइकन जिसको बोलते हैं आ जाएगा तो तुम्हें अपडेट सा जाएगी विचना फॉलोइंग डिस्क्राइब यह थर्टी डोराडस B लेट वाज री सेनल्नियुज रिए और यह क्या है सुपर्नवा रहेमनेट्ट था डोराडस B 30 दोराडस B वहुत इसके बारे में अगर मैं बात करों तुमसे यह एक सुपर्नोवा रहेमनेंट नाशा का चंदरा एकसरे अजिसेरे प्ल्सक्राइब के अगला पर इससे डाइब रिच अब्लेब ड वर्क फूर फूर्ट वैयंटी मिनिमूं वेजिए प्र फूद डिलिवरी वर्कर्स आपकर दिली ऑसी एक पर फूर्ट गया है वेच्ञ अच्छा सौलीशन है यहां पर अभेजिनन चक्रपरती सेखनान अमिता बांची एंद पी एक बार प्लीज यहां पर किसी को भी कोई डाउट होगा तो बच्चे मुझे यहां पर बता देंगे ठीक है अगर यहां पर आपको कोई भी डाउट है किसी भी क्वेस्चन में तो आप मुझे यहां पर बता सकते हो कि यूगें टेल में हीर कि इफ यहां वाट एनी डाउट सेन एनी क्वेरीज तो ठीक है बच्चो तो यह हो गया अगला क्वेस्चिन अब आगे अगर मैं चलना चाहूं यहां पर इसको थोड़ा सा जूम कर दूंगा यहां पर क्वेस्चन नमर भी आ रहा है केलू चन मोहपात्त्रा हूज नाइंटीएथ बर्थ अन्रसवर्सरी जोती है न्यूज में थी help to revive and popularize which dance form यह किस चीज से अब आते हैं बहुत सारे लोग किसी game से associated है किसी dance form से किसी cultural चीज से associated है यह थे हमारे ओडिसा के ओडिसा का जो famous dance form है that is odyssey odyssey is from odysa ओडिसा के capital क्या है बहुवनेश्वर है ना तो के मोहपात्त्रा जो थे 1926 में पैदा हुए थे उन्होंने revive किया था and popularize किया था odyssey dance को 20 सताब्दी में है ना और tradition उनने गोटी पुआ और महानी dance transforms को भी उनने इसके वज़े से odyssey restructure हो पाया अब आता है थर्टी डॉरादस भी जो कि न्यूज में था रीसेंट्ली एक सुपर नूमा यहां पर क्या है इन्वेस्टिकेशन किया था ऑस्टेलिया की स्ट्रेजिक पॉलिसी इंस्टिट्यूट ने उसने अनकवर किया कि एक स्टेंसिव यूट्यूब प्रोपेगेंड़न नेटवर्ग डब्ड ऑपरेशन सेड़ोप ले आया है यहां पर कम सकम 30 चैनल है जो प् 120 मिलियन व्यूज एकट्टे किये है यह ना यह नेटवर्ग ने कॉडिनेट करके क्या किया यूट्यूब को एक्स्ट्राइट किया ताकि विजिबिलिटी आये ज्यादा रीच आये सब्सक्राबर आये व्यूज आये और अपनी बातों को वीडियो उसको प्रोपेगेड कर यह नहीं कि हो सकता है चाइनीज स्पाई एजेंसी कर रही हुए चाइना का इसमें हाथ ओविसली थे हाथ तो है ठीक है तो यह ओपरेशन सेडव प्ले जो था वो चाइना से रिलेटेड था यह किसने कौन लाया था इसको ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेजिक पॉलिसी कि महारा हाइए ढ्रीटू Blair उपजर मोहें फाइटर ऐर क्राफ यह फिए भी यह फिसल सिएंट ड्रोन तो जो यह ना स्काइड्यूर्ड था यह हाया एल्टरीटूद ऑप्जर वेसन बलून था इट माशाा है आपिस्ट अंशर दिख रहा है अगले कोश्चिन की तरफ चलते हैं अब क्या हो रहा है तुम्हें पता है कि हिजुबला के साथ टेंजन चल रही है लेवनीज बॉर्डर पे इस्राइल ने इसको डिप्लॉई किया है ना तो इस सर्विलांस ब्लिंप है जो डॉइंटली युएस की कंपनी है टीकॉम है ना जो एरक्राफ्ट की चैसा है इसमें डिरेक्शन सिस्टम से हैं पावफुल रडार हैं सेंसर से हैं ताकि मुल्टिपल एरवन थ्रेट्स को कर सके डाइसो किलमीटर दूर से और यह हाई अल्टिट्यूट पर ओरता है बिना रिफ्यूलिंग रिफ्यूलिंग के जरोग नही इस्राइल सेवर ए और हमारे पास एयरी दिफेंन सिस्टम है इंडिया में इब्षा रिसन्ली यहं एंप्रेस फॉरन्ड होग ऌका सिस्टम तो तो S-400 है हमारे पास, तो यह आपको पता होना जाए, S-400 है, एर डिफेंस सिस्टम्स, ठीक है, आगे आता है, इनके CEO है James Heigle, है ना, उनने बोला है कि हम सीवेज से ही किरोसीन जैसा यानी पैटल हो जैसा अब यह जो जैट शूल होता है, इसलिए जैट फ्यूल महंगा होता है, ओके, तो, कार्बन एविशन को कम करने के लिए काम किया जागा, क्योंकि तुमको पता है, जितने भी फॉसिल फ्यूल्स होते हैं, यह कार्बन एविशन बढ़ाते हैं, बहुत ज़्यादा धुवाँ पैदा होता है, उसकी वैसे प्रकृति को नुफसान होता है, तो, सस्टनेबल एविशन को बढ़ावा देने के लिए, 90% कार्बन फुट्रेंट को कम करने के लिए, फॉसिल जैट फ्यूल्स को, डिपेंडेंसी को कम करने के लिए, इन्होंने यह खोच की है, अगला क्वेशन आता है, बच्चों हमारा, कि recently, which tiger reserve has got the title of India's dark sky, first dark sky park, कि इस tiger reserve को इंडिया का पहलाँ покh पहला डाँक स्काई पार्क बोला गया है, इसका नामा है पेंच, पेंच जो है, पेंच टाइगर रिजभ नहारास्टै में है, पेंच tiger reserve कहां पे है, इसका अंसर क्या है पेंच टाइगर रही जब यह कहां पर वेटा तुमारा यह महारास्टा में है पेंच इन महारास्टा इंडियास फर्स इंटरनेशनल डाक स्काइप इसको सर्टिफिकेट मिल गया है अब कि यह क्या करता है यह क्या करता है यह क्या करता है प्रोटेक्स का इंडिया जाएगा मेंडिया घ्रट अटोय आसरि को तो यार यह आई उसीन की अलग-अलग डेटा बुक्स भी आते उसके बारे में भी बात करूंगा आगे फिर आतार पैंगवार काओ जो कि रीसेंटली न्यूज में थी वो किस स्टेट से रिलेटेट है यह आंध्र प्रदेश से रिलेटेट थी ठीक है ना पीम ने पर्सनली आपने मोदी जी का फोटो देखा था गाये के साथ तो पैंगवार काओ थी है ना एट इस न्यू देली रेजिलेंस जो काओ है ना वो आंध्र प्रदेश के पैंगवार विलेज में होती है दुनिया के सब्सक्षोटी केटल व्रीड है बहुत छ इसलिए मम्मी बोलती है ना तो इसलिए क्योंकि गाये के दूद में काफी सारे नूट्रियेंट्स पाया जाते हैं इको फ्रेंडली काओ जो है वो सिग्निफिकेंट कल्चिरल प्रेक्टिस में यूज होती है और आंधर प्रदेश में की पूजा भी की जाती है इंक्लूद मंजी का नाम लेकिंगे आगी चलते हैं अगला कोश्चिन आ रहा है हमारा उहीं में कि पोंगल फेस्टिवल हम सेलिब्रेट करते हैं तो यार इसका आंसर है ठीके ना पूंगल जो है वो बिचिकली रिलेटेट है थाई से तपनिल मन्थ थाइं पहटा है उसके वाड़े में पॉंगल मिड जनवरी में आता है पॉंगल पॉंगल होता है बैसाखी आपकी यह ना और यह सब चीज़ें होती है अलाग अलग जगह पर अलाग नाम है फेस्टिवल का बस परपस एक ही होता है नई फसल के उसके लिए ब्ूटीफल हरवेस्ट हो अलग-अलग fixing किया जाते तो इसली जरूरी है अब आज फस टेक जो कि निचुक पर क्या है फस्टक किस वहां से टोल उतना कट जाता है, तो वह करता है Radio Frequency. जो कि आप तोल याद रहक न, तो जो की RFID पैसिव टैक है, आप जाओगे टोल पे, अपने आप वहां से टोल न जाएगा और आप आराम से पास हो जाओगे, ठीक है, अब अगला question आता है, PM जी हमारे मोधी जी जो है, first installment उन्होंने किसी scheme की, constructing permanent house of poor tribal, अब यह जो scheme है, यह है तुमारी PM जन्मन scheme, कौन सी scheme है, PM जन्मन, पहली installment उन्होंने release कर दी बेटा, क्या नाम है scheme का, PM जन्मन, यह poor tribal लोगों के लिए है, जो कि हमारे मोधी जी ने वो किये, पदान मंत्री जन्जाती आदिवासी न्याय महा अभियान, PM जन्मन, पदान मंत्री जन्जाती आदिवासी न्याय महा अभियान, PM जन्मन इसका नाम है, जो कि poor tribal के welfare के लिए सरकारने लॉंच के कब वीदी पंदरे नममर 2023 को 24,000 करोड का बजट इसमें पैसा इसमें अलोकेट करा गया है तक ट्रैबल को वैलिफिट किया जा सके है ना उन्होंने एक लाख लोगों के साथ बेनिफिसरी से के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग करी और उन्होंने बोला कि सरकार उन सरकत वो अपना घरवनवाल है गवर्मेंट काम कर रही है काफी सारी ही जोंपे और गवर्मेंट स्कीम सेंद पॉलिकिस के बारे में आपको पता होना चाहिए आप डेली एक बार पड़ो न्यूस सुनो है ना मेरी जो करेंट अफेर की जो बाइट साती है मेरी जो वीडियो और वो एक्जा में आपको क्वेशन डिट्टो दिखेंगे तो आप इसको जरूर सेर करना और पढ़ना जरूर यह सारी जो चीज है ना इनका रिवीजन जरूर करने बच्चो अगला आता है वाट इस पेरा माइरो थीसियम इंडिकम जो की न्यूज में था रीसेंटी यह इस फंगस भी एस कांसर है न केरला में पाया जाता है ओके अब आदा है वेश कंट्री रिसेंट्ली साइन एन एग्रिमेंट विदे यूएस तो पर्चेस टॉमा हॉक मजा आएगा अब इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देता हूं कि क्या है किस कंट्री ने एग्रिमे हमें से प्रप्रमण प्रूस से हैं यह झो मिसाल है यह लॉंग Reach happens ट्र jorn कि ट्रोस में तर्शाब के इप पास च्रेंद्प है इंडिया के बारे में में बात करूँ थों हमारे बास ब्रमो से जो गेया सुपर सोने mise सुपर सोनिक क्रूज और हमारे पास एक सबसोनिक क्रूज भी है वाई दवे जिसका नाम में निर्भ है और देट सबसोनिक क्रूज कोईशन आया हुआ है दोनों पर पेपर में तो याद रखना भाई या अब ओके तो 400 मिशायलों की खरीदी हो रही है साब जापान की तरफ से है ना यह सिप से लॉंच कर दो सब्मरीन से लॉंच कर दो हेलिकाप्टर से लॉंच कर दो जहां से तुम्हारा मन करें लॉंच कर ठीक है लो एल्टिडूट पर फ्लाई करती है है ना और इसमें टरकॉम रडार होता है प्रसाइज गाइडेंस होता है इनिशली यह सॉलिड प्रॉपलेंट पर चलती है बाद में तर्वोफान इंजन पर आ जाती है और एक हाई रिस्क सेनेरियो में जापान की डिफेंस के अब आयूसीन स्टेटर्स ऑफ ग्रेट इंडियन बस्टर जो के न्यूज में था इंटरनेशन यूनियन ऑफ कंजर्वेशन ऑफ निचर जिसके वारे में थोड़ी देर पहले पहले बताया था मैंने वो किस क्रेटेकरी में जाला है उसको डाला है क्रिटिकली एंडेंजर जो विलुक्त होने के कगार पे हैं है ना जो की विलुक्त होने लगबाग इनकी संख्या बची है सौसे देवर्सों के बीच में जो कि थार के डेजर्ट में है मतब खतम हो रहा है इसको बचाना पड़ेगा इस्तिंगेच बाई है ब्लैक क्राउन ग्राउन इस बॉड़ी मास्ट विंग होते हैं इसके क्रिटिकली इंडिजर्ड के डिगरी यह नहीं कि रेड लिस्ट में डाल दिया गया इसको है ना ड्राई ग्रास्ट पे लोग जिंदा रहते हैं दिक्कात है यह तो मतब जानवरों का प्रोटेक्शन करना चाहिए तुमारे आसपाल चितने भी जान में ध्यान रखागर हो भाई कि वाट इस फोकस ऑफ रिसेंटली साइड एम यू और बिट्विन इंडियन क्यूबा इंडियन क्यूबा मेटा डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए के मोई साइन वह रिसेंटली किस पर काम होए डिजिटल स्लीशन्स प्रोवाइड किया जाएंगे है ना पब्लिक इंट्रास्ट्रक्चर मुचल वेनिफ्टों को जैसे दोनों देशों को ओके होजदा में आर्किटेक्ट ओव राम मंदिर है यहां पर प्रभू सरी राम का नाम लेते हो है अब आप मुझे बताओ कि होजदा में आ गए है ना आयोध्या में राम मंदिर बन गया तो उसका अर्किटेक्ट कौन थे उसके त activists थे ज Pap forth श needle चंदरकांठ सोमपुरा चलाओंगा या यूट्यूब को तो मुझे कहीं नगहीं दिखते हैं तो उसको बनाया है अरूंड योगी जार जो स्कल्प्टर है ना मूर्ति के बागवान जी के इन्होंने वो मूर्ति बनाई है कि अब मंदिर के जो आर्किटेक्ट है राम मंदिर एउद्या के आर्किटेक्ट है वह कौन से भाई साब है वह आपके चंदरकांद सौंपुरा जी ठीक है ना यह एहमदावास से बिलोंग करते हैं और यह पुस्तेनी काम है इंका कई के परिवार के यही काम कर रही है कि मंदिर का अर्किटेक्ट्टर यह बना रहे हैं और मैं दों में बता लेता हूं सोमनाथ मंदिर अक्छड़धाम टेंपल इंका भी इनों नहीं बनाया है रहना ओब तो इंडिया की क्लुच्र टाइवर्सिटी को यह लोग बचाक रख र ठीक है यह प्लांट है आपका ठीक है तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए फिर आधा डीके बासु का जज्जमेंट आया था रीसेनली जो की न्यूज में थे वो किस चीज से रेलेटेड है पुलिस कस्टडी में चो लोग होते हैं उनके राइट स्कोर्न की डिगनिटी को प्रोटेक्शन देने के लिए यह था उसमें यह उसके बारे में बात करी जा रही थी है ना अगले क्वेश्चन पर चलते हैं आयूसीन स्टेटस ओफ अगुल हाज लॉंग बिल्ड लाग रिसेंटली जो की न्यूज में था वो आयूसीन उसको किस कैटेगरी में डाला आयूसेन उसको डाला नियरली थैटन यानि कि वाई सब इस पर दिक्कत आने वाली है आयूसीन जो कि साउथ अफरीका में पाई जाती है अब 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 आते हैं हम अगली चीज की तरफ अगली चीज जो है जानना जरूरी है जो आपके लिए फिट इंडिया चैंपियन पॉड का सीरीरी विच वाई रीसेंटी नियूज वाई विच मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री अफ यू उनके मिनिस्ट्री है और वो एक टेरिटोरिल आमी के आफसर भी है आपको मैं पता दूँ कर आपको नहीं पता हो तो भीजट टीए सर्विंग टीए ऑफसर है अलसो ठीके जी तो इनोगरल एपिसोड में सीतल देवी थी जो कि आमलेस आर कर थी आमलेस आगर उन्होंने कि लोग जहां उम्मीद छोड़ देते ना वहां जीत का ही है ओके एसीन पैरा गेम उसने डिबट में ही ना गोल्ड मेडल नुटा दिया भाई तो सोचो तुम्हों लोगों के पास सारी चीचे हैं हाथ पैर आंख नाख कान उसके बाद भी तुमसे पेपर नहीं पास होते एक ऐसा बच्चा जिसके हाथ ही नहीं थे पच्चपन से वह गोल्ड मेडल जीत रही लड़की तो सोचो क्या उसका डेडिकेशन और उसकी वह रही होगी उनको सम्मानित भी किया गया था आपको पता होना चाहिए ठीक है तो यहां पर अगले कोश्चन की तरफ में बढ़ूं उसके पहले मैं तुमको यहां पर चीज बताना चाहूंगा कि बहुत सारे बच्चे जो है ना आज कल यूथ जो है अपना जो भी बच्चे ना यह बाद में देखेंगे या अभी देख रहे हैं या जब भी मैंने देखा है कि ऑभी चज़ली हम्मत आज आथ जाते हैं हमारे अंदर ना जो आज के जो जेंजी वाले बच्चे जो जो 1996 सवन गे बाद सबस्क्राइब बहुत ज़ले हम्मत हार जाते हैं कि एक बार में नहीं हुआ तो फिर कुछ और करने लग जाते हैं तो यहां पर मैं उन बच्चों को यह बोलना चाहूँगा कि यार देखो तुम्हारे हाथ में जो है वह एक ही चीज है वह एक चीज तुम्हारे आध में hr अगर तुम महनत करोगे तो तुम लाइस में न कुछ ने कुछ तो करी North कर लोगे ठीक है परकर तुम एक दो बार में कामिया बगर नहीं हो रहे हैं और उसके बाद तुम गिवप कर देते हो यह चोड़ देते हैं यूद की कि यार एक बार में नहीं हो रहा चलो छोड़ो यार कुछ और करते हैं दो बार में चोड़ो यार अगर आप लगे रहोगे ना उसी क मैं कटवती करनी पड़ेगी, social media consumption कम करना पड़ेगा, कोई बात नहीं, पर जो उसका reward होगा ना, जो उसका output होगा, वो आपके favor में होगा, वो आपके लिए होगा, असली चीज, ठीक है, तो give up करने की जो tendency है ना, वो निकालो, persistent बनो, में को बहुत सारे बच्चे बोलते हैं, कि दिक्कत है, वो वो दिक्कत है, है ना, तो मैंने कहें, यार देगो, एक बर मेरत भी नी हो रहा था, लगे होगा, अगर भीच में छोड़ दोके तो, तुम्हारे पास कोई कहानी नहीं नहीं होगा, मेरे पास अगर आज अपनी चानी है बताने की, तो वो इसलिए है कि मै और आपको कुछ करना है जीवन में आपका कोई लग्ष है कोई उद्देश है कोई सफना है तो उस पर लगे रहो दिल से आती है जरत कोई करने के लिए तो उसमें आ गिप नहीं करना हो कच्छुआ क्यों जीता क्योंकि वह चलता रहा खरगोश एकडम से दौड़ गया यार कच्छुआ क्या मेरे से जीतेगा यह वैसे चल नहीं पाता पर एक बात क्या सीख क्या थी स्लो एन इस्टेडी विंदर इस है ना बच्छमन में हमने सब ने पढ़ी न कच्छुआ करगोश की कानी तो जो चलता रहेगा चलता रहेगा जो निरत प्रयास करता रहेगा है ना एक बहुत एक डायलोग है कहते ना करत करत अव्यास थे जड्मत होत सुजान, रसरी आवज जाते, सिल पर पटत निसान तो जब तुम स्कुए से जब तुम पानी खीचते हो ना गाव में कभी जैना कुआ देखना उसमें सिल होती है पटीय की सिल होती है उसमें ग्रशी उस पत्थर पे गिसती है तो ओधर पीर आवस तायम जब खीशते खीशते घिश जाती है ना वो चीज तो पत्थर को भी रसी काट देती है तो ऐसा हाल तो नहीं है तुमारा कि तुम इतने जड़ तो नहीं हो पत्थर की तरह कि तुम्हें समझ में ना है आपके पास सारे टीचर्स हैं, कितने अच्छे अच्छे टीचर्स हैं, मैं हूँ, अपना चैनल है, बहुत सारे और भी लोग पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ो, मेहनत करो, आप देखोगे कि कुछ समय में आप भी जो करना चाहते हैं, वो कर लोगे, बट गिवप मत करना, एक अचाहत अपने अदर डालो कि यार कुछ भी हो जाए, कितनी भी सिच्वराव हो जाए, मैं घ unfold नहीं मानूंगा, कितने हार नहीं मानूंगा, रह नहीं खानूंगा, तो वो एइटिचुीड लाओ, कि give-up नहीं करना, परसिस्टेंट रहना है अपने अंदर धैर्य लाना है ठेहरे क्या ह currently? persistence को ही Hindi में ठेहरे बोलते हैं ठेहरे होता है कि बार-बार असफलता देखने के बाद भी आप लगे पड़े हो आप अगले attempt में पिशले attempt से बहतर कर रहे हो आने वाले समय में आप पिशले वाले से बहतर करोगे क्योंकि आपको पता है कि आपने क्या गलती करी थी, हाँ, आपको विचार बेमर्स करना पड़ेगा, पुरानी जो गलती हैं पर आपको बैठ के समझना पड़ेगा, पर अगर आप उसको कर लोगे, तो वो आपके लिए आगे वाले जीवन में, आने वाले अटेम्ट में, आन सिस्टम, उसका यह जो onde to see. का करता था इंडिया के माधिम से करा आपकर देगा जाता है का क्छ यह से का लोगे, जैसे से लिकर है ट्रॉक्स है समझा वो कर दिया उसके डेटा को automated report आती है यहां पर dashboard पर analytics आ जाते है QR code based receipt आपकी आ जाती है यहां पर है ना for legal cash transfer अब यह real time information sharing हो जाती है enforcement agencies के साथ तो coordination में वैथर होता है और intelligence sharing हो जाती है recorded moment होता है seizure अगरा नहीं होता मतब कुल मिला के systematic process है पूरा जहां से help होती है election commission of India को और जो officers उस election process के दौरान involved है उन सब को अगला आता है तो the grantha script जो की sanskrit में लिखी जाती थी वो mainly किस state से Indian state से related है था यह जो है ना यह तुमारी related है basically Tamil Nadu से किस से related है Tamil Nadu से related है यह इस दा answer ठीक है कि एक पंजचेरवाजी विलेज है नियर कंगयमिन तमिलनाडू जहां पर गरंदरी और यह script है यह historical script है भाई इसके बारे में आपको पता होना है recently who has been comfort with the prestigious freedom of city of London award यह मिला है अजीद मिस्त्रा जी को किसको मिला है अजीद मिस्त्रा को जो की Indian law lawyer है ठीक है वो एक वकील है उन्होंने लेगल और पब्लिक लाइट में बहुत ज्यादा योगदान दिया है उसके लिए उनको मिला है अगले question की तरफ आते हैं जल्दी जल्दी अगले प्राइमरी हैबिटेट और इम्परर पैंगुइन प्राइमरी हैबिटेट के एम्परेर पैंगुइन का जो की अभी बच्चो न्यूज में थे आपके तो उनका जो प्राइमरी हैबिटेट है वो है पैकाइस इं सराउंडिंग मरीन एरिया जिन अंटाक्टिका यह बात याद रखना जो की रीसेंटली न्यूज में था माड़ो क्या है आर्मर्ड लाइट इसको बूला गया है ASL, ALSB इसको बूला गया है, ठीक है, ALSB इसको बूला गया है, इसको बनाया है, महिंद्रा डिफेंस सिस्टम ने, किसने बनाया इसको, इसको बनाया है, महिंद्रा डिफेंस सिस्टम्स ने, महिंद्रा है बहुत तगड़ी तगड़ी गाड़िया बनाता है महिंद्रा डिफेंस शिस्टम्स याद रखना ठीक है रिसेंटली विच इंडियों कंपणी लॉंचे फर्स आर्टिफिशल इंटेलिजेंस यूनिकॉर्ण कृतिम यह केस कंपणी ने लॉंच किया है ओला ओला आपने सुना है बाविश अगरवाल की कंपणी ओला कैप्स आपने सुना होगा ओला की स्कूटर भी आते हैं आज कल ठीक है तो यह एक ओपन गृप्स का एई-इफ ओला ओला का है यह ठीक है इंडिया फर्स आटेपिस यूनिकॉ यूनिकॉन होता है एसी कंपणी अब यहां पर इंडिया जो कि पहला एई-इस कंपनी इसका वैलूएशन मोर देन वन बिलियन यूएस डॉल डॉलर है मैंने कुछ यूनिकॉन कंपनी में काम किया है तो मैं आपको पताता हूं मैंने लगबग मैंने तीन उनिकॉन कंपनी म में ओपर लग जाता है तो जिसका वैलूएशन यूएस डॉलर हे वर बिलियन से उपर हो जाता है वन बिलियन ए अट लीचल यह उचादा हो जाता है तो वह कंपनी क्या क्या अक यह निकॉन मैं कहीतन यूएस डॉलर का इसका वैलोइशन पहुंच गया या उपसे उपर पहुंच गया वह कंपनी यूनिकॉन बन जाती है तो बावी सखरवाल इस दसी यू इन फाउंडर ओलक एप्स तो उन्होंने प्रिवेसली एक प्राइब यूनिकॉन इस प्राइवेट ली हैल यूनिक नॉस में पैंडमिक की वज़े से क्या हुआ डिजिटल ग्रोथ जो थी न इंडिया की बढ़ गई है ना अब तुम्हें पता है कि डिजिटल पेइमेंट इकरू सिस्टम जो है बढ़ता चला जा रहा है है तो सिंबल सी बात है यार देखो मैंने तुम्हें पताया यह इसका अंसर है संडी और मडी बॉटम मरीन वाटर में पाया जाता है ठीक है यह क्या है क्रेब है कराब है केःड़ा ओके समझे है लगबगं शेंडिज तक बढ़ जाता है और इसकी जो जी 10 साल तक की छाइव होती है अगला प्रेशन आता है तोर्खम बार जो की रिसे पाकिस्तान अफगानिस्तान की बाउंडरी है वाँ पे दस दिन के लिए बॉर्टर बंद कर दिया था ठीक है इसको आप लोग याद रखेंगे जो यहां पे करके हिस्टोरिक खाइबर पास है जो दोनों कंपनी की एकॉनमी के लिए जरूरी है दोजार एक किस में यहां पर तालिबान की वज़े से दिक्कादावी थी अब आधा है लाफिंगल एक माइग्रेटरी वर्ड जो नौर्थ अमेरिका से आती है किस राष्ट में देखा गया इसको का देखा गया के अंदर के चिदकारी एस्चुरी में केसर गोर्ड डिस्ट्रिक जो है ना वांका वहां पर इसको देखा गया वच्चो जब यह जब बोलती है न चिडिया तो इसकी एसी लगते है कि हास रही है इसलिए फेमस है थोड़ यूपी यूपी में कहा बना है ये बदाओं के अंदर बना यूपी में बदाओं के अंदर आपका ये biomass gas waste क्या बना है plant बना है एक सेकिंड बदाओं के अंदर बना है मिक्चो ठीक है यूपी में यूपी के CM3 योगि Euro الذيveland GNews का and करा हिंदुस्तान पेटोलियूम कॉपर कॉपरेशन लिमिटेड है ना उनका ये एच्पी सियल के उसमें आया है बायो मास बेस्ट कंप्रेस्ट बायो गस्प्लांट इन बनाओ यूपी इवेंट जो था उनियन इनिस्टर हरदीप सिंग पूरी और उनके साथ अलग अलग लो इसका अंसर है तो अब अगर मैं बात करूं तुमसे तो ये हमारे कुछ 50 question थे ठीक है ये हमारे क्या थे 50 question थे लगबग जो कि मैंने तुम्हें जन्वरी के major major questions कभर करा दिये और भी परने बैटो कि तुम्हें तुरंट क्लिक करेगा अटेंसिन मतलो और भी बहुत सारी वीडियो आने वाली हैं डिफेंस अपडेट्स ऑफ जन्वरी है ना हर महीने की डिफेंस अपडेट्स की 50 क्वेस्टेंस में निकालता हूं वह भी आपको बताऊंगा आपको पेपर आ रह छानते हैं जो बच्चे भार देखिंगे उनको मैं यहाँ पर बता देता हूं टिसएसमाइ नंबर बच्चा वाटी कर सकते हो इस कास्वे बट्प सब्सक्राइब और कि रापना अपनी पार्श में बताना और उसके नीचे अपना मैसेज चोटना मैं को जब को बोल दूँगा कॉल कर लो ठीक है इस नंबर में मुझे रीच आउट कर लेना यह पूरी पीडिया आपको डिस्क्रिप्शन में विल जाएगा अगीन चीज की प्लेइस अलग से बना रही है एक इस नोग उसको भी देखना है वकी तो आप ने बड़ी यह बड़ी यह बड़ी आसी सर्ट पहनी होई है यह देखो यह जो सर्ट मैंने पहनी होई एक इस बींग सेंट वी और रोईध बाई and he is a very dear senior and उनका एक brand है जिसको हम कहते है वर्दी and वर्दी is a military up cycling brand जिसमें हम लोग क्या करते हैं हम लोग soldiers की uniform को collect करते हैं ताकि उनका graceful disposal हो पाए और वर्दी फिर उनको क्या करता है उनको वर्दी convert करता है ऐसी clothing में जो मैंने shirt पहनी हुए ऐसी clothing में jackets बनाते है sling bags बनाते हैं laptop bags बनाते हैं एन बाइदव एक चीज़ दिखाता हूँ caps भी बनाते हैं ठीक है कुछ ऐसी caps बनाते हैं हम लोग उसके मादे हम से ऐसी देखो कितनी बड़ी ऐसी कैप है अभी logo change हो चुका है यह पुराने सीजन वली कैप है this is the old season cap यह हम बनाते है तो इसको भी हम लोग check out करना मैं उनका link आपको description में रे दूँगा और बहुत amazing सा collection है अगर तुम चाहते हो कि तुम proudly you want to wear the uniform feeling लेना चाहते हो यह जो मैंने जो पहने हो यह किसी पुराने उनको graceful एक हम disposal देने के लिए हम लोग उने brand create किया है जिसमें आप वह एक feeling ले सकते हो नेशनल उसे associate होने की uniform से associate होने की and I really really love this concept of road sir जो उन्होंने यह चीज़ चोची and हम army navy air force and defense personals को वापस मैं सबको thank you बोला चाहूँगा thank you for your service and आप लोग जाओगे जब arm forces में तो तुम अगली पीडी हो यार तुम लोग जाने वाले हो मैं अपना बिट देने की कोशिस कर रहा हूं अपनी experience के माध्यम से अपने content के माध्यम से अपने channel के माध्यम से इसको देखो उन सभी बच्चों तक आप पहुंचाओ बड़ा वाही होने के नाते मेरी पूरी कोशिस रहेगी कि मैं एक बहतर इंसान बना सकूं तो मैं better competitive exam को face करने का एक नजरिया दिखा सकूं और तुम लोगों को जल्दी से जल्दी अकैड भी पहुंचा सकूं मेरा तो वही मोटो है यार ठीक है मिलोगा आगली ग्लास में पढ़ाई करो मैनत करो जैहिंद I'll see you in the new form soon